अम्मा दे आदे तरह मुण्डा निगडा जाए पिपे पिपे ओ चड़ गई कूक कूक कूकी मनू प्यार दी चड़ गई लेना है लेना है लेना है दमस्कार स्वागत है आप सभी का आपके अपने पसंदीदा चैनल में नबे के दशक में देश में बढ़ते उधारी करण के साथ ही पॉप म्यूजिक के तरफ भी लोगों का रुजान बढ़ा कहा जाता है कि पॉप म्यूजिक इस दोरान बहुत तेजी से बढ़ रहा था और अपने उफान पर था इस दोर में लोगों को लकी अली, अलीशा चिनौई, अनाईजा, बाबा सहगल, यूफोरिया, सिल्क रूर, आर्यन्स, श्वेता शटी जैसे सिंगर्स के गाने बहुत पसंद आ रहे थे वहीं इस कड़ी में एक ऐसे सिंगर्स भी थे जिनोंने अपने गानों से पूरे देश में तहलका मचा दिया था और अपने करियर के पीक समय में आकर बॉलिवुड छोड़ कर चले गए कुछ एक्स्ट्रा इंकम के लिए दोस्तों संग गिटार बजाने वाले इस सिंगर्स ने ना केवल बॉलिवुड में अपनी गहरी चाप चोड़ी बलकि विदेशों में भी बहुत काम्याब रहे जबकि करियर के पीक पर फेमस बॉलिवुड सिंगर मन्ना डे ने इनके साथ कंसर्ट करने से मना कर दिया था उमीद है आप सब इस सिंगर को पहचान गए होंगे यगिनें आप सिंगर को ना पहचान पाए हों लेकिन इनके गाये गीतो पटो जरूर ही जुमे होंगे अपने देश से बेहत लगाव रखने वाले और करियर में एक सिंगर, गीतकार और संगीतकार रहे इस शक्स को दुनिया बाली ब्रह्मभठ के नाम से जानती है ये बाली ब्रह्मभठ ही थे जिन्होंने अपनी पहले पॉप गाने से ही तहल का मचा दिया था और उनको लोग घर घर पहचानने लगे थे लेकिन अचानक अपने करियर के पीक समय में आकर बॉली बुट जोड़कर विदेश में शिफ्ट हो गए जानेंगे इस सिंगर के बारे में विस्तार से आप बने रहिए हमारे साथ अपनी मिट्टी से बेहत लगाव रखने वाले फेमस सिंगर बाली भले आज बॉली वुट से दूर हैं लेकिन उनके करियर में एक दौर ऐसा भी था जब उनके गाए गाने चाट बस्टर्स हुआ करते थे अपनी गाई की से अलग पहचान बनाने वाले बाली ब्रमभट का जन केन्या के नैरोबी शहर में हुआ था और उन्होंने अपनी शुरुवाती पढ़ाई केन्या से ही की संगीत में शौक रखने वाले बाली अपनी पढ़ाई के दौरान वीकेंड की छुटियों में एक्स्ट्रा इंकम के लिए दोस्तों संग गिटार बजाते इस दौरान वो हिंदी और अंग्रेजी गानों को अपनी धुन बना कर बजाते जिसे उन्होंने शुरुआत तो बस अपने शौक के लिए किया था लेकिन शायद उनकी किस्मत के अलावा किसी को नहीं पता था कि आगे जाकर वो बतौर पॉप सिंगर जाने जाएंगे उनका हिंदी और अंग्रेजी का फ्यूजन काफी पसंद किया जाता था अपनी पढ़ाई पूरी करने के बाद उन्होंने अपने शौक संगीत को ही अपना करियर बनाया और एक संगीत कार, गीत कार और सिंगर के तौर पर अक्टिव हो गए और इसके लिए वो म्यूजिक इंडस्ट्री में करियर बनाने के लिए अमेरिका चले गए लेकिन उनका दिल वहाँ नहीं लगा वो अपने देश में ही कुछ करना चाहते थे वो हिंदी सिनमा में कुछ करना चाहते थे पिर उनका मन कहां अमेरिका में रमता जल्दी उनको ये मौका भी मिला और वो माया नगरी मुंबई शिफ्ट हो गए बताएंगे इस सिंगर के करियर के बारे में विस्तार से आप बने रहिए हमारे साथ एक ट्रेडिशनल गुजराती परिवार में पैदा हुए बाली का बचपन खेनिया में बीतने के बावजूद हिंदी पर बहुत चांदार कमान था उनका पालन पोशन भले बाहर हुआ हो लेकिन उनके परिवार ने अपने जड़ों को कभी नहीं छोड़ा बाली की माँ चाहती थी कि वो अपने देश में ही करियर बनाए बाली अपनी पढ़ाई पूरी करने के बाद अमेरिका शिप्ट हो गए थे जहां पटेल रैप के नाम से अपना पहला म्यूजिक अलबम रिलीज किया बाली अपने पहले अलबम से ही अमेरिका में बहुत हिट हो गए और उनका गीत संगीत सब के जुबान पर चड़ गया जिसकी उमीद बाली को भी नहीं थी बाली अमेरिका में खासा चर्चित हो गए और उनका अलबम चार्ट बस्टर बन गया इसी दौरान बाली ब्रह्मभत की मुलाकात बॉलिवुद के मश्यूर म्यूजिक डिरेक्टर और डिसको किंग बपी लाहरी से हुई बपी दा को बाली बहुत पसंद आए उनको अपने आने वाले फिल्म में बपी दा ने मौका भी दिया जल्दी ही बाली ने बपी दा के साथ एक गाने की रिकॉर्डिंग की जो आगे जाकर चार्ट बस्टर बन गया ये गाना था साल 1993 में रिलीज होई फिल्म बॉम ब्लास्ट का लेना है लेना है और इस तरह बाली ब्रमभट ने बपी दा के साथ बतौर सिंगर बॉलिवुड में अपना करियर स्टार्ट किया इस एक गाने से बाली सब की नजरों में आगे और किसी पहचान के मोहताज नहीं रहे और इसी के साथ बाली ब्रमभट बॉलिवुड में भी खासा एक्टिव होते चले गए इसी साल 1993 में रिलीज हुई बिग बजट के फिल्म रूप की रानी चोरों का राजा के टाइटल ट्रैक को गाने का बाली को मौका मिला इस फिल्म में उनका गाया ट्रैक तू रूप की रानी में चोरो का राजा काफे हिट हुआ जिसे दर्शकों ने बहुत पसंद किया बाली ब्रह्मभट अब बॉलिवूद में बढ़िया नाम कमा चुके थे और लोग उनको सुनना पसंद करते थे इसी दोरान बाली का वो गाना रिलीज हुआ जो उस दोर के हर नौजवान की जुबान पर चड़ गया ये गाना इतना प्रभावी रहा कि आज भी युवाओं में इस गाने का क्रेज देखते ही बनता है और ये गाना था साल 1994 में रिलीज हुई फिल्म स्टन्ट मैन का अम्मा देख इस एक गाने से बाली ब्रमभट की पॉपिलारिटी आसमान चुने लगी और उस दोर के तमाम टॉप पॉप सिंगर्स की कतार में वो आ गए इसके बाद बाली ब्रमभट एक के बाद एक हिट देते चले गए और सफलता पाते गए साथ रहकर मुझे होना नहीं है आया हूँ जहां से वो बड़ा उंचा कराना है कूक कूक कूकी और चड़ गई कूक कूक कूकी साल 1994 में रिलीज हुई फिल्म इकका राजारानी के गीत मेरे सावरे सावरिया भी बहुत हिट हुआ इसके बाद साल 1995 में शारु खान की रिलीज हुई फिल्म राम जाने का गाना पंप अप दभांगडा आया जो बहुत पसंद किया गया साल 1997 में अनिल कपूर की रिलीज हुई जुदाई का वो गाना शादी करके फस गया यार आया जो काफी बहतरीन रहा यकीनन आपको आज भी ये गाना अक्सर सुनने को मिल जाता होगा बाली ब्रमभट का साल 2000 में फिल्म जिस देश में गंगा रहता है का गाया एक गाना केमचे केमचे तो सबकी जुबान पर चड़ गया था जिससे पूरा देश उनके साथ केमचे गाने लगा था उन्होंने नब्बे के दशक में कई हित दांसिंग सॉंग्स गाए और अपने गानों से सबको धिरकने पर मजबूर कर दिया साल 2003 में रिलीज हुई फिल्म वैसा भी होता है के लिए अपना लास्ट गाना गाया बाली ने और इसके बाद वो बॉलिवूड और देश दोनों ही जोड़कर लंदन शिफ्ट हो गए बाली ब्रह्म बट ने ना सिर्फ अपने करियर में गाने गाए बल्कि संगीतकार भी रहे साल 2002 में रिलीज हुई फिल्म हम तुम्हारे है सनम के लिए संगीत भी तयार किया जो दर्शकों को बहुत पसंद आई इस फिल्म के लिए उन्होंने गाने भी गाए बाली ब्रह्म बट करियर में बहुत वर्सिटाइल भी रहे वो सिनमा में गाने के साथ अपने म्यूजिक अलबम्स भी निकालते रहे साल 1995 में रिलीज हुई अलबम्स गबबर मिक्स को बहुत पसंद किया गया वहीं अपने पहले अलबम पठेल रैप के और भी वर्जिन पर काम करते रहे और रिलीज किया जिसका जादू अपने पहले अलबम की तरह चलता रहा साल 1999 में रिलीज हुआ उनका एक और अलबम कमाल ही कमाल का कूक कूक कूकी और चड़ गई सौंग बेहद हिट रहा इस गाने को आज भी बहुत याद किया जाता है और हर शादी ब्या इसके बिना कोई भी डांस पूरा नहीं माना जाता बॉलिवुड में बतौर सिंगर, म्यूजिक डिरेक्टर और रैपर बाली ब्रमभट ने कई सुपर हिट सौंग्स दिये इसके बाद इंडस्ट्री को अलविदा कह दिया और अचानक सिनमा जगत से गायब हो गए दरसल उनके बॉलिवुड छोड़ने पर कहा जाता है कि बाली ब्रमभट को बॉलिवुड में मन ही नहीं लग रहा था वो आराम से फ्रामली के साथ टाइम बिताना चाह रहे थे और बॉलिवुड की भाग दौर की दुनिया से आराम से जीवन बिताना चाह रहे थे जो बॉलिवुड में एक्टिव रहते थोड़ा मुश्किल हो रहा था उनके लिए फिलहाल बाली ब्रमभट लंदन में रहते हैं और वही के लाइका गोल रेडियो में आरजे का काम कर रहे है आपको बता दे कि ये ब्रिटेन का पहला और रेट्रो एशियाई म्यूजिक स्टेशन है यहां बाली ब्रमभट ता दिन के एक बजे गोल्ड दोपहर के नाम से शोप्रसारित होता है आज भी बाली ब्रमभट को संगीत से काफी लगाव है और वो अकसर स्टेश शोज में नजर आते हैं अभी वो बतार आरजे एक्टिव हैं और साथ ही दुनिया भर में घूम घूम कर स्टेश शोज करते हैं आगे बताएंगे मना दे और बाली के जीवन का वो मशूर घटना जिसके बिना ये एपिसोड पूरा नहीं होगा आप बने रही हैं हमारे साथ चलते चलते बाली ब्रहमभट के साथ हुए घटना का जिक्र करना जरूर चाहेंगे जो एक समय में मीडिया की सुर्किया बन गई थी दरसल बाली ब्रह्मभट गोवा में कॉंसर्ट कर रहे थे इसी कॉंसर्ट में मशूर सिंगर मन्ना दे को भी उनके साथ परफॉर्म करना था लेकिन इसी दोरान मन्ना दे ने बाली ब्रह्मभट के साथ परफॉर्म करने से मना कर दिया दरसल मन्ना डे के मताबिक बाली रीमिक सिंगर थे और अलग शैली का गायन करते थे जो मन्ना डे के मन मताबिक नहीं था और शैली से उनको चिर थी लेकिन जब मन्ना डे ने उनको होटल में क्लासिकल संहीत का रियाज करते सुना तो उनको काफी पसंद आया और मन्ना डे ने अपने शब्दों को वापस लिया साथ ही बाली ब्रहमभट के साथ कॉंसर्ट किया और उनको धेर सारा आशिरवाद भी दिया आज के एपिसोड में बस इतना ही हम उमीद करते हैं कि आज का हमारा ये एपिसोड आपको पसंद आया होगा साथ ही ये भी उमीद करते हैं कि बाली ब्रहमभट जहां भी होंगे वो स्वस्थ होंगे और जल्दी ही बॉलिवुड में दुबारा दमदार कमबाक करेंगे और अपने गानों से लोगों का मनरंजन भी करेंगे फिलाल हमें दीजिए इजाज़त और आप से रिक्वेस्ट है कि हमारे चानल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिए नमस्कार